आप सभी का स्वागत है CompetitionCommunity के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग शुरू करने वाले हैं अंतरराष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के महत्वपूर्ण Current Affairs की सीरीज को, और मैं अभी आपके साथ शुरू कर रहा हूं 21 सितंबर से 23 सितंबर तक के जितनी भी महत्वपूर्ण नेशनल और International Current Affairs की घटनाएं हुई हैं उसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए बिना डिले किए हम लोग अपनी मेन कहानी को शुरू करते हैं। सर जहां पर कोई टेक्निकल टफ शब्द होगा तो इंग्लिश हिंदी दोनों में आपको मिलेगा। चलें तो देखो क्या है क्वेश्चन, हाल ही में किसने ग्रीन फिन्स हब लॉन्च किया है? ग्रीन फिन्स हब क्या है मैं आपको बताऊं। बहुत सारे ऐसे पर्यटक हैं, टूरिस्ट हैं जो कि प्रवाल भित्तियों को यानी कोरल रीफ को बड़े पास से देखने में इंटरेस्टेड हैं और ये बहुत बड़ा एक इंडस्ट्री है। लेकिन कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति, जैसे आपने नाम सुना होगा ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया की, इनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या पता है क्या है? समस्या ये है कि ये बहुत ज्यादा संवेदनशील यानी सेंसिटिव होते हैं और टेम्परेचर में कोई भी बदलाव हुआ या कोई केमिकल पानी में बढ़ गया या कोई नमक किसी प्रकार से मात्रा बढ़ गई घट गई तो ये रंग इनका चला जाता है, जिसको हम कहते हैं कोरल ब्लीचिंग, रंग चला जाता है। और रंग चला जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है टूरिस्ट देखने भी नहीं आएगा। तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने क्या शुरू किया है, इन्होंने ये ग्रीन फिन्स कार्यक्रम शुरू किया है, जिसके अंतर्गत इन्होंने दिशा निर्देश जारी किए हैं कि जो भी लोग मरीन टूरिज्म यानी ये जो समुद्री पर्यटन है उसको बढ़ावा देना चाहते हैं तो कोरल रीफ के पास जाने से पहले इन इन चीजों की आपको सावधानी बरतनी होगी ताकि टूरिज्म का टूरिज्म भी होता रहे, पर्यटक भी आते रहें, वो भी खुश हो जाएं और कोरल रीफ भी आपकी सही सुरक्षित तरीके से रहे। तो यही है आपका ग्रीन फिन्स कार्यक्रम। तो चलें, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने इसकी शुरुआत की है, यही है इसका आंसर। और यूएनईपी की बात करें, हम लोग कुछ एडिशनल फैक्ट्स भी देखेंगे, ऐसा नहीं कि बस क्वेश्चन के बाद आंसर देखा और आगे बढ़ गए। जो उससे संबंधित और महत्वपूर्ण डेटा है उस फैक्ट से, उस क्वेश्चन से या उस संस्था से, वो भी हम सब देखेंगे। तो बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव अच्छे से तैयारी होगी। यूएनईपी, यूएनईपी की स्थापना कब हुई? तो 1972 में हुई। इसका कैपिटल, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो नैरोबी, नैरोबी केन्या का कैपिटल है। तो केन्या का कैपिटल क्या है? नैरोबी। सबसे बड़ा शहर केन्या का यही है। तो नैरोबी में मुख्यालय है यूएनईपी का। अक्सर जो मुख्यालय यूनाइटेड नेशंस की संस्थाओं के हैं वो कुछ वॉशिंगटन, कुछ जेनेवा, न्यूयॉर्क यहाँ पर हैं, लेकिन यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? नैरोबी केन्या में है। नेक्स्ट बात करें ग्रीन फिन्स हब, इसमें 14 देश शामिल हैं। तो ये मुख्य रूप से वो देश हैं जहां पर कोरल रीफ बड़ी संख्या में मौजूद है, बड़ी मात्रा में मौजूद है, इसलिए ये देश ने ये गाइडलाइंस को मानने की बात कही है। और अच्छा है, कोरल रीफ उनके पास जितना ज्यादा समय रहेगी ज्यादा पर्यटक आएंगे। चलें तो ग्रीन फिन्स हब पहला वैश्विक समुद्री पर्यटन उद्योग मंच है। उद्देश्य क्या है? पर्यावरण के अनुकूल दिशा निर्देशों के माध्यम से प्रवाल भित्तियों यानी कोरल रीफ की रक्षा करना है। तो टूरिज्म का टूरिज्म भी रहे और कोरल रीफ की रक्षा भी हो, ये इनके दोनों के मकसद हैं। चलें, यूएनईपी यूएनईपी के साथ रीफ वर्ल्ड फाउंडेशन सपोर्ट कर रहा है। तो ध्यान से सुनना है। इसके साथ हमने क्या बोला, यूएनईपी तो एक बात हो गया, यूएनईपी के साथ यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो यूनाइटेड नेशंस का विकास कार्यक्रम जो है वो, प्लस हमने एक नई संस्था का नाम देखा जो है रीफ वर्ल्ड फाउंडेशन। तो कुल मिला के तीन लोग इसमें एंगेज्ड हैं, यूएनईपी, यूएनडीपी और तीसरा क्या है, रीफ वर्ल्ड फाउंडेशन जो कि इंग्लैंड से है और ये भी सपोर्ट कर रहा है। लेकिन ये काम का नहीं है। क्या काम का है कि जो ग्रीन फिन्स हब कार्यक्रम है ये सबसे पहली बात किससे संबंधित है, तो ये कोरल रीफ के संरक्षण से और जो समुद्री पर्यटन है उसको बढ़ाने से संबंधित है। कौन शुरू किया है, तो मुख्य रूप से यूएनईपी, सपोर्ट करने वाले और लोग हैं लेकिन मुख्य रूप से यूएनईपी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, देखो क्या है, भारत की पहली सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की जाएगी? पहले महाराष्ट्र में स्थापित कर रहे थे, किसको? सेमीकंडक्टर की फैक्ट्री को। सुनना, सेमीकंडक्टर देखो एक होता है कंडक्टर यानी चालक और एक होता है अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर। इसके अलावा एक होता है इंसुलेटर जिसको हम लोग कहते हैं कुचालक। आपको सबके उदाहरण मालूम है। चालक या कंडक्टर की बात करूं, जैसे कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, है ना, तांबा है, कॉपर, तो ये क्या है, चालक है, करंट बहुत आसानी से पास करता है, हीट बड़ी आसानी से पास करती है। फिर एक होता है कुचालक यानी इंसुलेटर, जैसे ग्लास हो गया या प्लास्टिक हो गया, ये इंसुलेटर है। सेमीकंडक्टर जो कि इंसुलेटर से ज्यादा करंट या हीट पास करे लेकिन कंडक्टर से कम, तो ये बीच का है, है ना, तो ये बीच की स्थिति में है। ये इंसुलेटर से ज्यादा करंट पास करेगा लेकिन कंडक्टर से कम करंट पास करेगा, तो ये जो चीज है इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, सेमीकंडक्टर या अर्धचालक। उदाहरण के रूप में सिलिकॉन या जर्मेनियम। नेक्स्ट बात करें, इलेक्ट्रॉनिक सामान जो होते हैं उनमें सेमीकंडक्टर चिप, बड़ा फेमस आपने सुना होगा, सिलिकॉन चिप लगी रहती है। तो जो भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट के माध्यम से आप ये वीडियो देख पा रहे हो तो वो इलेक्ट्रॉनिक सामान में सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल है। तो ये आपके और मेरे जीवन में सेमीकंडक्टर किसी ना किसी रूप में बहुत जरूरी बन चुके हैं। अब तो हम लोग का जीवन बिना सेमीकंडक्टर को टच किए इनडायरेक्टली, भले ही आप डायरेक्ट टच नहीं कर रहे हो लेकिन उस डिवाइस को टच कर रहे हो जिसमें मौजूद है सेमीकंडक्टर। तो इसलिए अब देखो हमने क्या बोला, नेक्स्ट कौन स्थापित करने वाली है, हम लोग वापस क्वेश्चन आ जाते हैं। तो हमने क्या बोला था कि भारत की पहली सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की जाएगी। क्वेश्चन से जुड़े रहे। मैंने बोला पहले महाराष्ट्र में होने वाली थी, अब गुजरात में स्थापित होने वाली है सेमीकंडक्टर फैक्ट्री। तो ये सेमीकंडक्टर फैक्ट्री अक्सर ताइवान, चीन, जापान, अमेरिका में मौजूद है, लेकिन अब भारत में स्थापित होगी। और कहां पर स्थापित होगी, तो भारत में गुजरात में स्थापित होगी। पहले महाराष्ट्र में स्थापित होने वाली थी। कौन स्थापित करने वाला है, यह भी एग्जाम में आ सकता है। स्थापित करने वाली कंपनी है वेदांता ग्रुप। वेदांता ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है, अलग-अलग जगहों पर ही काम करता है। मुख्य रूप से ये मिनरल वगैरह में तो काम करता ही है, जो खनिज हैं उनके प्रोसेसिंग में या उनको जमीन से निकालने में, एक्सट्रैक्शन में काम करता है। तो हमने क्या बोला, वेदांता ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है। इसके अलावा इनकी मदद कौन करेगा, फॉक्सकॉन। फॉक्सकॉन एक ताइवान की कंपनी है और ये बड़ी महारत हासिल है इनको सेमीकंडक्टर की फैक्ट्री लगाने में। इनकी खुद की बड़ी-बड़ी फैक्ट्री ताइवान, चीन, जापान में मौजूद है, साउथ कोरिया में मौजूद है। ये भी मदद करेंगे वेदांता ग्रुप की। नेक्स्ट बात करते हैं, आओ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 3 सितंबर 2022 में किस भारतीय को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? दिव्या मदेरणा, फाल्गुनी नायर, स्वाति पीरामल या ममता बनर्जी? सही जवाब है स्वाति पीरामल। सुनिएगा, हम सारी बात करेंगे। हमने बोला फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, जैसे हम बोले इंडिया का सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार, हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है? भारत रत्न है। उसके बाद कौन सा है? दूसरे नंबर का पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर पद्मश्री। यही होता है। सबसे बड़ा कौन सा है? भारत रत्न सिविलियन ऑनर में। उसी प्रकार फ्रांस का सबसे बड़ा जो नागरिक सम्मान है, सिविलियन ऑनर है, वो कौन सा है? Knight of the Legion of Honour. और किसको सम्मानित किया गया? स्वाति पीरामल जी को। स्वाति पीरामल कौन है? स्वाति पीरामल असल में पीरामल ग्रुप की वाइस चेयरमैन है। पीरामल ग्रुप बहुत बड़ा फार्मास्यूटिकल कंपनी है। फार्मास्यूटिकल मतलब दवाइयों को बनाने के लिए लिए जाना जाता है। बहुत सारे आप दवाइयों के पैकेट में पीछे देखोगे मेड बाय या फ्रॉम या प्रोडक्ट ऑफ क्या, पीरामल ग्रुप। तो पीरामल ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है। और इससे पहले ये जो मैडम है स्वाति पालीवाल जी, इनको पद्मश्री भी भारत ने दिया है। तो भारत सरकार ने इनको पद्मश्री भी दिया है और अब फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी इनको मिला है। तो क्या नाम है? स्वाति पीरामल। स्वाति पीरामल जी वैज्ञानिक और उद्योगपति, मैंने बता दिया आपके, आपको इनके बारे में, है ना। पीरामल ग्रुप की वाइस चेयरपर्सन है। अच्छा, कुछ समय पहले ये जो फ्रांस का सर्वोच्च जो नागरिक सम्मान है, ये शशि थरूर साहब को भी 2022 में मिला था। ये भी क्वेश्चन आ सकता है 2022 में किन लोगों को मिल चुका है? शशि थरूर साहब को मिला है। इसके अलावा किसको मिला है? स्वाति पीरामल जी को मिला है। मैं आपको बता दूं, ये जो सम्मान है कुछ समय पहले लता मंगेशकर जी को भी मिला था। ऑब्वियस सी बात है कि जब वो जीवित थी तो इतना उन्होंने अपनी आवाज से दुनिया के अलग-अलग कोनों में उनकी म्यूजिक, उनकी जो आवाज है वो पहुंची। मैं आपको ये भी बता दूं, ये जो सर्वोच्च फ्रांस का नागरिक सम्मान है ये क्रॉस बॉर्डर दिया जाता है। दिख ही रहा है आपको, ऐसा नहीं कि केवल फ्रांस के लोगों को ही दिया जाएगा, फ्रांस के बाहर भी दिया जाता है। बस आपने फ्रांस पर या फ्रांस के लोगों पर किसी प्रकार से अपनी अच्छाई छोड़ी हो। जैसे हमने बात की लता मंगेशकर, तो देखो म्यूजिक की कोई बाउंड्री नहीं होती। फ्रांस में भी कई लोग लता मंगेशकर जी के फैन हैं। अभी हमने बोला स्वाति पीरामल, तो स्वाति पीरामल जी की जो कंपनी है पीरामल ग्रुप, वो फ्रांस में भी दवाइयां बनाती, मतलब बनाती यहाँ पे है लेकिन वहां पर भी दवाइयां इनकी जाती हैं। तो कहने का मतलब बड़ा साफ है कि क्योंकि फ्रांस के लोगों को इन्होंने किसी प्रकार से अच्छे में अफेक्ट किया है, इसलिए इनको ये सम्मान दिया गया। तो शशि थरूर साहब को 2022 में, इससे पहले लता मंगेशकर जी को भी मिल चुका है। लता मंगेशकर जी को भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न भी मिल चुका है। कब मिला है? साल 2001 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा मैं आपको यह भी बात बता दूं, ये जो ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसको हमने बोला Knight of the Legion of Honour, इससे स्वाति पीरामल जी को तो सम्मानित किया, लेकिन ये शुरू किसने किया था? ये नेपोलियन बोनापार्ट ने शुरू किया था। नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का एक सम्राट हुआ जिसने कसम खा ली थी कि मैं पूरे यूरोप को अपने कब्जे में कर लूंगा। खैर पूरे यूरोप को तो नहीं कर पाया, लेकिन काफी बड़े क्षेत्र को किया था और इसका बड़ा दबदबा, बड़ा खौफ चलता था, उसने इसकी शुरुआत की थी। चलें नेक्स्ट चीज पर आएंगे। हमने यहां पर भी इस क्वेश्चन को भी डिस्कस किया। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, 17 सितंबर 2022 को किसे भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? स्वच्छ सुजल प्रदेश। अब कई बच्चों को स्वच्छ और सुजल में अंतर नहीं मालूम। देखो स्वच्छ तो आप सबको मालूम है कि हाँ भाई खुले में शौच से मुक्त, ओपन डेफिकेशन फ्री, है ना। तो खुले में शौच से जो मुक्त है, हमने बोल दिया कि ठीक है भाई वो स्वच्छ वर्ड का वो पर्टिकुलर शहर उसके लिए काबिल है। लेकिन एक नया वर्ड है सुजल, तो ध्यान से सुनना, आज तक देश का कोई ऐसा सिटी नहीं हुआ, कोई ऐसा शहर नहीं हुआ जो स्वच्छ और सुजल दोनों हो। सुनना, स्वच्छ मतलब क्या है? खुले में शौच मुक्त। जबकि अगर मैं सुजल प्रदेश की बात करूं तो सुजल प्रदेश कौन है? हर घर जल। ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला, हर घर में जहां नल का कनेक्शन हो और पानी का सप्लाई हो, तो जो ऐसे शहर हैं वो है सुजल, या सुजल शहर हो सकता है, सुजल प्रदेश हो सकता है। इंडिविजुअली दोनों मौजूद है, अच्छे से सुनिएगा ये बात। इंडिविजुअली स्वच्छ प्रदेश भी मौजूद है, इंडिविजुअली सुजल प्रदेश भी मौजूद है। इंडिविजुअल मतलब है कई शहर हैं जो स्वच्छ कैटेगरी में खुले में शौच मुक्त हैं, कई शहर हैं जो सुजल प्रदेश हैं जहां पे हर घर जल है, लेकिन ऐसा कोई नहीं है जगह जो कि दोनों ही चीजें जिसके पास हो, लेकिन अब वो हो गया है, और वो कौन है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो अंडमान, अंडमान और निकोबार ये स्वच्छ और सुजल दोनों बन चुका है। कैसे बन चुका है? ऐसा इसलिए देखो क्या लिखा है, पहला अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार की राजधानी आपको मालूम है पोर्ट ब्लेयर। अंडमान निकोबार द्वीप समूहों ने ग्रामीण घरों में नल के पानी के कनेक्शन और सप्लाई में 100% कवरेज हासिल किया है। तो मैंने आपको क्या बोला है ना कि ये स्वच्छ तो पहले से ही था, खुले में शौच मुक्त, लेकिन ये सुजल भी अब बन गया है, और अब दोनों का कॉम्बिनेशन जो बैठा है ये ऐसा करने वाला पहला बन गया है। तो क्या नाम है, हमने देखा अंडमान और निकोबार, तो ये स्वच्छ सुजल प्रदेश बन गया है, हर घर में जल भी है और खुले में शौच मुक्त भी है। 100% देखो यहाँ पर नल कनेक्शन और पानी भी पहुंचा रहे हैं। अच्छा, अंडमान निकोबार में ही देश का एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है, जो एक्टिव वॉल्केनो है, वो मौजूद है, ये भी मालूम होना चाहिए, जिसका क्या नाम है, तो बैरन आइलैंड या बैरन द्वीप। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। ये आप देख सकते हैं Andaman and Nicobar islands become India first Swachh Sujal Pradesh, और ये अंडमान और निकोबार को सम्मानित किया जा रहा है स्वच्छ सुजल प्रदेश बनने के लिए। देश की पहली डिजिटल एड्रेस सिटी होगी, भी बड़ा इंटरेस्टिंग है डिजिटल एड्रेस सिटी, और देखिएगा यही है फ्यूचर, और देखिएगा यही चीज अब बहुत सारे और भी शेयर करने वाले हैं। इंदौर, इंदौर जिसका स्वच्छता में अक्सर नाम आता है, अब उसने एक और पंख लगवा लिया है अपनी टोपी में, और वो क्या है पंख, वो पंख है डिजिटल एड्रेस का। सुनिएगा, एक ऐप है इंदौर के ही स्टार्टअप में बनी हुई एक ऐप है जिसका नाम है पता। इस पता ऐप में पता है क्या करना है, लोगों को केवल एक बार जीवन में अपना पूरा एड्रेस डालना है, है ना, अपना जो, जो आपका घर का एड्रेस है उसके पास जो लैंडमार्क है, जैसे किसी घर के पास में कोई होटल है, कोई बैंक है, उसके बारे में डालना है, और आपको अपने घर की फोटो डालनी है केवल जीवन में एक बार। अच्छा, जैसे ही आप ये कंप्लीट करोगे आपको एक कोड मिलेगा, वो कोड अब बस जीवन भर आपको वही कोड लोगों को देना है, आपको पूरा पूरा एड्रेस नहीं बताना। सोचो कितनी अच्छी बात है भाई, कुछ कुछ लोगों का एड्रेस बहुत लंबा लंबा होता है, बहुत समस्या होती है, भेजने वाले के लिए, टाइप करने वाले के लिए भी समस्या है भाई, टाइप करते रहो हर बार पूरा एड्रेस। अब आपको पूरा एड्रेस टाइप नहीं करना, बस आपको एक कोड भेज देना है। किसको भेजना है, जो भी वो डिलीवरी बॉय है, है ना, कोई भी जो डिलीवर करने आ रहा है, जिसको भी आप एड्रेस बता रहे हो, बस ये कोड बता दो।
जैसे ही आप ये कोड बताओगे तो वो जो पता ऐप है वो उस मोबाइल में भी होनी चाहिए सामने वाले डिलीवरी बॉय के पास, और वो अपनी ऐप में जैसे ही कोड एंटर करेगा तो आपके घर का पता खुल जाएगा। तो आपको बस एक कोड देना है और उसको बस एक कोड डालना है, तो दोनों के लिए फायदा है। आपको बार बार एड्रेस नहीं टाइप करना पड़ेगा और उसको नहीं बोलना पड़ेगा कि भैया आपने जो हमको तबेला बोला था यहाँ पर हम पहुंच गए, यहाँ से राइट लेना है कि लेफ्ट लेना है, है ना। ये ये समस्याएं नहीं आएंगी अब। तो अब ये बहुत जबरदस्त ऐप है और ये बहुत बड़ा, ये हम देखेंगे कि समय के साथ ये इनोवेशन। देखो आंसर इसका इंदौर, पहली digital address city Indore, app का नाम है पता, एक कोड जनरेट होगा जो यूनिक होगा, है ना। हर जो घर होगा, हर घर कुछ कहता है, तो हर घर का एक यूनिक कोड है, एड्रेस से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। यही जो कोड है, है ना, जैसे ही वो सामने वाला डालेगा उसने सारी चीजें देख लेना है, जो भी आपने फीड किया था सबसे पहली बार आपका पूरा एड्रेस सब उसको पता चल जाएगा कोड डालते से ही। फायदा, डिलीवरी प्लस कुरियर बॉय को सामान पहुंचाने में मदद मिलेगी। चलें नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में किस देश ने सातवीं पूर्वी आर्थिक मंच की मेजबानी की है? तो देखो हमने क्या पूर्वी आर्थिक मंच की मेजबानी की है, इंग्लिश में ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की मेजबानी की है। ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं, आंसर देखने से पहले सुनिएगा। ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम क्या है? ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम असल में ये वाला जो क्षेत्र है इसको हम लोग बोलते हैं फार ईस्ट। क्या बोलते हैं? फार ईस्ट। दिख भी रहा होगा, बहुत दूर है, पूर्व में है ना, सुदूर पूर्वी क्षेत्र, फार ईस्ट, बहुत दूर ये वाला क्षेत्र है। लेकिन ये वो क्षेत्र है जो कि अनएक्सप्लोर्ड है, ये वो क्षेत्र है जहां पर प्राकृतिक गैस के, जहां पर तेल के, जहां पर मछली, लकड़ी, हीरा, ये सब यहां पर मौजूद हैं, लेकिन यहां पर ज्यादा लोग निवेश नहीं किए हैं क्योंकि यहां की कंडीशंस बड़ी टफ होती है। यहां पर टेम्परेचर माइनस पचास पचास तक जाता है और इसलिए यहां पर लोग निवेश नहीं करते। लेकिन जो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम है वो यही बात तो कहता है कि ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का कहना है कि आप इसमें निवेश करो। भारत, चीन, रूस, कई सारे देश इसमें मौजूद हैं और सबसे ज्यादा निवेश इस क्षेत्र में कौन करता है? जो फार ईस्ट एरिया है, सुदूर पूर्वी एरिया है, सबसे ज्यादा निवेश चीन करता है। सबसे ज्यादा का मतलब है कि आप सोच भी नहीं सकते, 90% निवेश इसमें चीन ने इस क्षेत्र में किया है खनिजों को निकालने के लिए। तो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का बनाने का मतलब यह था कि निवेश करो, उससे उस क्षेत्र का भी फायदा होगा। और दूसरी बात, जो लोग निवेश करेंगे, जैसे मान लो तेल उसमें से निकलने लगा तो तेल जाहिर सी बात है आपने निवेश किया था तो आपको भी उसका कुछ प्रॉफिट का हिस्सा बनेगा। भारत ने भी निवेश किया लेकिन बहुत छोटे स्तर पर। आइए पढ़ते हैं। तो सही आंसर है, क्वेश्चन बोलता है कि ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम जो फोरम जो सातवां हुआ था वो किसने अभी होस्ट किया? रशिया ने। रशिया में कहां हुआ? तो व्लादिवोस्तोक। मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, इधर ध्यान देंगे, देखो आपको व्लादिवोस्तोक दिख रहा है। तो व्लादिवोस्तोक रूस का एक शहर है और यहीं पर हमने देखा कि आयोजित किया गया है। क्या आयोजित किया गया है? पूर्वी आर्थिक मंच, सातवां एडिशन था। और किसने मेजबानी की है? रूस ने की है, व्लादिवोस्तोक। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि जो सुदूर पूर्व फार ईस्टर्न रीजन है वहां पर क्या करना है? निवेश को बढ़ावा देना है। अच्छा, ईएफ की स्थापना कब हुई थी? तो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की स्थापना 2015 में हुई थी। और प्रमुख अभिकर्ता यानी मुख्य एजेंट जो यहां पर पैसा लगाते हैं वो कौन-कौन है? तो चीन, दक्षिण कोरिया, जापान और भारत इस क्षेत्र के प्रमुख अभिकर्ता हैं, जहां चीन सबसे बड़ा निवेशक है। तो हमने बोला रूस है, चीन है, दक्षिण कोरिया है, जापान है, भारत है, यानी ये वाला जो क्षेत्र है ना, चीन, दक्षिण कोरिया, जापान, भारत, है ना। तो भारत तो कई मतलब बहुत दूर है इस क्षेत्र से, मगर फिर भी वो इसलिए निवेश करता है भारत, क्योंकि भारत का यही सोचना है कि भाई हमें, हमारे पास जो पैसा हमने अगर निवेश नहीं किया तो वो हम फालतू जगहों पर लगाएंगे, तो इसलिए हमको सही सही जगहों पर निवेश करना है। भविष्य में यहाँ पर हीरे की खदान अगर मिल जाती है, है यहाँ पे सबको मालूम है, लेकिन वहां तक ड्रिल तो कर पाओ, आप पहुंच तो पाओ चट्टान तक नीचे, तेल है आप पहुंच तो पाओ नीचे, तो निवेश करना पड़ेगा, है ना। वहां पे इन्वेस्टमेंट करोगे तभी तो आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट कार्यक्रमों में आप आगे की बात कर पाओगे, तभी तो आप पैसे तक पहुंच पाओगे। ऐसे थोड़ी ना आपको तेल ऊपर आता हुआ मिलेगा तो हर कोई अभी तक ले लेता, तो इसलिए भारत भी निवेश कर रहा है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में किसने इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट 2022 जारी की है? क्या नाम है? इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट 2022। इंडिया में डिस्क्रिमिनेशन है कि नहीं है? तो पहला जवाब है, ऐसा रिपोर्ट बोलती है। इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट बोलती है, रिपोर्ट बोलती है कि डिस्क्रिमिनेशन है। और किस किस वर्ग के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन है? तो इसका कहना है रिपोर्ट का कि महिलाओं, शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब, है ना, इसके अलावा जो जो एल्डरली लोग हैं, यानी जो बुजुर्ग हैं, इसके अलावा बच्चे, इसके अलावा किन्नर या दिव्यांगजन। तो ये जो मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी होती है ना, जिसको हम कहते हैं हाशिए पर समूह, है ना, जो हाशिए पर समूह होता है, जो कि मुख्य धारा जो समाज की उससे दूर हो गए हैं, उन लोगों के खिलाफ अभी भी डिस्क्रिमिनेशन है, ऐसा ये रिपोर्ट बोलती है। मैंने आपको लोग अलग अलग गिनवा दिए, महिला, एससी, एसटी, बच्चे हो गए, इसके अलावा दिव्यांगजन हो गए, बुजुर्ग लोग हो गए, किन्नर हो गए, तो ये मुख्य धारा से जो दूर लोग हैं उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन है, ऐसा ये रिपोर्ट बोलती है। तो देखो सबसे पहली बात, ये रिपोर्ट किसने निकाली, क्वेश्चन बोल रहा था, तो क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाल ही में किसने इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट जारी की है? ऑक्सफैम इंडिया ने इसको जारी किया है। क्या नाम है? देखो ऑक्सफैम इंडिया लिखा हुआ है। अब इधर हम आते हैं, India discrimination report Oxfam India ने जारी की है। कार्यस्थल, तो इसका कहना है कि भाई कौन कौन से लोग हैं जिनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो महिलाओं, हाशिए पर समुदाय यानी मार्जिनलाइज सोसाइटी। अच्छा, भेदभाव किस प्रकार का भेदभाव हो रहा है? जैसे महिलाओं के साथ कार्यस्थल पर वेतन तुलनात्मक रूप से कम, तो इसका साफ मतलब है, हम देखते हैं कि कोई पुरुष कोई महिला जो सेम काम कर रहे हैं लेकिन महिला का वेतन कम है, तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ऐसा ऑक्सफैम ने बताया, उजागर किया, जो कि सही भी है, इस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। कारण क्या है, महिलाओं का वेतन क्यों कम है? पूर्वाग्रह, महिलाएं घरेलू काम काज के लिए। अब देखो कितनी शानदार बात लिखी हुई है भाई, ऐसा क्या है जब कोई सेम काम सेम टाइम में करके दे रहा है तो महिलाओं को क्यों कम वेतन है? तो क्या क्योंकि दिमाग में ये बैठा हुआ है कि यार महिलाओं की ये सही जगह नहीं है, उन पुरुषों के मन में शायद, या कुछ महिलाओं के मन में भी शायद, क्योंकि ये आपने सुना होगा ऐसा कोई जरूरी बात नहीं कि अगर कोई औरत मैनेजर हो, औरत हायर पोस्ट पे हो, तो उसके नीचे जो औरत काम कर रही है उनको भाई अच्छे से वेतन मिल रहा होगा, बराबर मिल रहा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, है ना। तो कुल मिला के ये पूरे समाज के अंदर ये जो फिट बात है कि नहीं भाई महिलाएं घरेलू कामकाज के लिए, यही कारण ऑक्सफैम इंडिया ने रिपोर्ट में हाईलाइट किया है, ये दूर करना है। तो ये डिस्क्रिमिनेशन इस प्रकार का हो रहा है। भेदभाव खत्म करने के प्रयास क्या-क्या हुए, अलग-अलग प्रयास जो हमने देखे समाज में कि इक्वालिटी आए, डिस्क्रिमिनेशन कम हो, है ना। तो ये क्या है प्रयास इसका? सबसे पहले सती प्रथा, तो राजा राम मोहन रॉय, ट्रिपल आर, भाई वो ट्रिपल आर मूवी नहीं समझना है, राजा राम मोहन रॉय साहब के प्रयासों से विलियम बेंटिंक जब भारत के जब हमने देखा कि वो जब गवर्नर जनरल थे, है ना, जब वो गवर्नर जनरल बन जाते हैं, आगे गवर्नर जनरल भारत के बनेंगे, उससे पहले तक तो बंगाल के गवर्नर जनरल थे। तो अठारह में विलियम बेंटिंक साहब जब मौजूद थे तब उनके ही शासनकाल में हमने देखा राजा राम मोहन रॉय साहब के प्रयासों की वजह से कि सती को खत्म करने का कानून लाया गया अठारह सौ उनतीस। आगे जाके जब लॉर्ड एलन बोरो मौजूद थे, लॉर्ड एलन बोरो 1842 से 44 तक का इनका कार्यकाल रहा था और उनकी समय पर स्लेवरी को यानी दास प्रथा को खत्म करने के लिए अठारह में कानून आया। तो अगेन हम क्या देखते हैं, क्या खत्म हो रहा है इससे? जाहिर सी बात है भाई, डिस्क्रिमिनेशन खत्म होगा, भेदभाव खत्म होगा और क्या आएगी, समानता का प्रयास किया गया। तो ये बहुत जरूरी जरूरी कानून जिस पर अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखा जाता है। इसके अलावा नमस्ते योजना सफाई कर्मचारियों के लिए, ये सब तुम लोगों को इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है, मेंस में भी लिखा आता है कि भाई ऑक्सफैम इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार ये ये हुआ है, डिस्क्रिमिनेशन बढ़ रहा है, भेदभाव बढ़ रहा है, क्या क्या प्रयास सरकार ने किए, या बताओ ऐतिहासिक रूप से क्या क्या प्रयास हुए, तो वहां पे सती भी लिखना है, वहां पे आपको दास प्रथा को खत्म करना भी लिखना है, वहां पर आज की योजना है जैसे नमस्ते योजना, अगर आपने नमस्ते नमस्ते योजना पढ़ा है तो सफाई कर्मचारियों के लिए योजना है। क्या है, बहुत सारे सफाई कर्मचारी सेप्टिक टैंक, सीवेज टैंक में उतरते हैं और उस टैंक के अंदर बहुत सारी ऐसी पॉइजनस गैसेस होती हैं और जिनको इनहेल करने से, जिनको अंदर लेने से कई बार मृत्यु हो जाती है। तो नमस्ते योजना कहती है कि किसी भी सफाई कर्मचारी की मृत्यु ना हो और कोई भी सफाई कर्मचारी मानव मल से डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए, सीधे हाथ से टच ना करे। कई सारे इक्विपमेंट्स इसके लिए उनको दिए गए। कोशिश ये भी की जा रही है कि ऑटोमेटिक बनाओ प्रोसेस, मशीन्स के माध्यम से ही पूरा जो सीवेज टैंक है उसको खाली कर पाओ। जहां नहीं कर पाते हो मशीन के माध्यम से कि भाई यहां पर ऐसा है कि नहीं भाई वहां पर इंसान की मौजूदगी होगी, तो बाकायदा सारे इक्विपमेंट दो ताकि किसी भी प्रकार से उसकी व्यक्ति की हेल्थ खराब ना हो। तो यह है सफाई कर्मचारियों के लिए नमस्ते योजना। स्माइल पिचहत्तर ये हाशिए पर समुदाय के लिए, तो हाशिए का समुदाय वही जो मैंने बार बार आपको गिनवा दिया, हाशिए का समुदाय मार्जिनलाइज सोसाइटी, जो लोग मुख्य धारा से बाहर हैं उनके लिए स्माइल 75 योजना। क्लियर कट क्वेश्चन में एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, स्माइल 75 योजना किसके लिए है, तो हाशिया का जो समुदाय है उसके लिए है। चलें नेक्स्ट चीज पर आएंगे। 16 सितंबर 2022 को किस शहर को वर्ष 2022-23 के लिए शंघाई सहयोग संगठन की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी नामित किया गया? चलो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ध्यान से सुनना। इससे पहले इनका एक नाम था शंघाई पांच। मैं आपको बता दूं शंघाई पांच नाम का एक संस्था हुआ करता था जो उन्नीस सौ छियानवे में बना था। इसको शंघाई पांच क्यों बोलते थे? क्योंकि पांच देशों ने मिलकर इसको बनाया था। आगे चल के इसका ही एक नया रूप आएगा जिसको हम कहेंगे शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो जो शंघाई सहयोग संगठन है वो 2001 में आएगा। सुनिएगा, इससे पहले था शंघाई पांच और उसका ही एक रूप जो आगे चल के लेगा वो होगा शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2001। भारत और पाकिस्तान ने इसको ज्वाइन किया।
साल 2017 में, और ईरान इसको ज्वाइन करेगा 2023 में, फुल मेंबर बनेगा। तो ईरान इसको कब ज्वाइन करना, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि बिल्कुल सबसे लेटेस्ट मेंबर अनाउंसमेंट हो गया है इस बार के शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में अनाउंसमेंट हो गया है कि ईरान फुल मेंबर बन जाएगा, तो आप उसको मेंबर मान सकते हो। बस अब यह है कि 2023 का वेट कर रहे हैं, बाकी उसको फुल एंट्री के लिए तैयार कर दिया है, तो इसका नाम आपको मिलना मिलना शुरू हो जाएगा इस क्वेश्चन में कि भाई सबसे लेटेस्ट एंट्री कौन है, तो आपको दिमाग में रखना है ईरान है। चलो आ जाओ। तो सबसे पहली बात क्वेश्चन बोलता है कि शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे नामित किया है। पर्यटन और सांस्कृतिक का इंग्लिश में क्या मतलब है, तो पर्यटन, पर्यटन तो आपको मालूम है टूरिज्म, और सांस्कृतिक यानी कल्चरल, तो टूरिज्म और कल्चरल कैपिटल की बात हो रही है। तो देखो कितना अच्छा है, वाराणसी, वाराणसी या बनारस जो इंडिया में है उसको नामित किया गया है, क्या नामित किया है, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की टूरिज्म और कल्चरल कैपिटल। तो आपको मालूम भी है भाई बनारस तो वैसे भी अपने कल्चर के लिए कितना शानदार है। आप रात को कभी चले जाओ तो बिल्कुल उजाला, ऐसा लगता है कि दिन है, मतलब भले ही रात ऊपर से आसमान से हो गई है लेकिन लोग, माहौल बिल्कुल रात वाला नहीं लगता, बहुत शानदार जगह है। चलें बात करते हैं तो वाराणसी शंघाई पांच उन्नीस सौ छियानवे शंघाई पांच के रूप में हमने देखा आया। उसके बाद एससीओ बना 2001 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, भारत और पाकिस्तान ने 2017 में इसको ज्वाइन किया। अच्छा, जो इसकी 2022 की बैठक थी वो कहां पर हुई, समरकंद उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है, तो गलती नहीं करना, ये समरकंद उसकी राजधानी नहीं, उसका एक बड़ा शहर है, लेकिन उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है, ताशकंद। बैठक 2022 समरकंद उज्बेकिस्तान। चलें, शामिल देश कितने देश, तो नौ देश हैं, नवीनतम देश ईरान, तो ईरान को मिला के हमने मान लिया इसको कितने, तो नौ देश ईरान को हमने इंक्लूड कर लिया है। हालांकि फॉर्मल एंट्री, ऑफिशियल एंट्री इसकी अगले साल होगी, लेकिन क्योंकि इसको इस साल भी ये दर्जा दे ही दिया गया था, बस ऑफिशियल एंट्री इसकी, फॉर्मल एंट्री इसकी अगले साल होनी है, लेकिन आप ईरान को मेंबर काउंट कर लो, तो ईरान अब इसका पार्ट है। 2023 में भारत मेजबान होगा। अब अगले साल 2023 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो समिट है, है ना, तो ये कहां पर होने वाला है, ये इंडिया में होने वाला है। और ध्यान से सुनना है, इंडिया अगले साल इसका अध्यक्ष भी होगा। जो प्रेसिडेंसी है, जो अध्यक्षता है, वो रोटेट होती है, तो अगले साल भारत को ये अध्यक्षता मिलने वाली है और भारत में होने भी वाला है। और पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी किसको बोला है, बनारस को बोला है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नवंबर 2022 में कौन सा देश चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद भेजेगा? इसका सही जवाब है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अब भाई ये होड़ लग गई है, हर देश को जाना है, किसी को चंद्रमा पर, किसी को मार्स पर जाना है। देखो एक तो इस चीज से ही होता है कि ठीक है भाई आपको साइंटिफिक रिसर्च करनी है, है ना, आपको रिसर्च के लिए जाना है, एक ही बात समझ में आती है। लेकिन एक कंपटीशन भी शुरू हो गया है कि हमको दुनिया में ऐसा दिखना है कि देखो हम लोग वहां पर पहुंच सकते हैं, हमको दुनिया को दिखाना है, हमको वो क्लब में शामिल होना है। और इसलिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने एक रोवर भेजना है चांद पे, जिसका क्या नाम है, राशिद नाम है। किसकी मदद से भेजेगा? फाल्कन 9, जो कि स्पेस एक्स का रॉकेट है। स्पेस एक्स आपको मालूम है, एलॉन मस्क की कंपनियां, टेस्ला, स्पेस एक्स नाम सुना होगा आपने। एलॉन मस्क दुनिया के सबसे रईस व्यक्ति है ना, हमारे गौतम अदानी साहब भी उनको टक्कर दे रहे हैं, हालांकि टक्कर में अभी टक्कर खा रहे हैं क्योंकि काफी पीछे हैं गौतम अदानी साहब, लेकिन एलॉन मस्क के बाद दूसरे रईस भारतीय, दूसरे रईस दुनिया में व्यक्ति कौन है, गौतम अदानी, है ना। और गौतम अदानी इंडिया के और एशिया के ऐसे पहले व्यक्ति हैं जो कि सेकंड पोजीशन पर पहुंच गई, बहुत बड़ी बात है अपने आप में। खैर आइए, तो संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, तो एक्स्ट्रा फैक्ट में देखें राशिद क्या है, एक रोबोट है आपके सामने, रोबोट ही तो है ये रोवर, और क्या है, कहां भेजा जाएगा, चंद्रमा पर कौन भेज रहा है, यूएई भेज रहा है, किससे भेजेगा, फॉल्कन 9 जो रॉकेट है, जो स्पेस एक्स का रॉकेट है, जो एलोन मस्क की कंपनी है। अगर सफलतापूर्वक चलने लगा तो भाई अब ये इस प्रकार की डील है कि अगर ये सफलतापूर्वक वहां पर चलने लगा, क्योंकि कई बार मिशन फेल भी हो जाते हैं, हमारे खुद के साथ भारत के साथ भी ऐसा हो चुका है, तो अगर ये सफलतापूर्वक यूएई का रोवर जो है राशिद वहां तक पहुंच जाता है तो यूएस, रशिया, चीन ये सब शामिल हो जाएंगे मदद करने कि कैसे आगे की चीज करनी है, क्या क्या रिसर्च में हमको लगेगा, क्योंकि चंद्रमा पर भेजी गया, आपको चला ही गया तो भाई आप क्यों अपना रोवर भेज रहे हो, उससे मदद ले लो ना, तो ये लोग भी शामिल देश हो जाएंगे। यूएई ने मंगल के लिए होप मिशन भेजा था जापान के सहयोग से, ये भी दिमाग में रखेंगे। तो यूएई राशिद कहां भेज रहा है, राशिद रोवर चंद्रमा पर, और मार्स पर मंगल ग्रह पर उसने क्या भेजा था, तो मंगल ग्रह पर उसने क्या भेजा था, होप। भारत ने मंगल ग्रह पर क्या भेजा था, मंगलयान। चलें, तो यूएई मंगल ग्रह पर भेज दिया उसने होप। चलें, दसवां क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, 19 सितंबर 2022 को आईएनएस अजय को कहां से सेवामुक्त किया गया है? आईएनएस अजय की बात करेंगे। आईएनएस अजय, आईएनएस अजय ये सबमरीन रोधी जहाज था, ये सबमरीन को खत्म करने वाला जहाज था और आईएनएस अजय ने 32 साल सर्विस के पूरे कर लिए। अब इसको डीकमीशन किया जा रहा है, मुंबई से इसको डीकमीशन किया गया। इसने कारगिल के युद्ध में बहुत शानदार काम किया था नौसेना के लिए, और कारगिल के समय जो नौसेना का ऑपरेशन था, जिसको ऑपरेशन तलवार कहते हैं, अपने आप में क्वेश्चन आ सकता है कि नौसेना का कारगिल के समय क्या ऑपरेशन था, ऑपरेशन तलवार। इस ऑपरेशन में इसने बड़ी शानदार भूमिका निभाई आईएनएस अजय ने, ठीक है। अब इसको मुक्त कर दिया है, डीकमीशन कर दिया है, सेवा मुक्त कर दिया है। आईएनएस यानी इंडियन नेवल शिप, सेवा कब शुरू हुई? 1990, सेवा मुक्त 2022 कहां से? मुंबई से, 32 वर्ष सेवा रही। सबमरीन हंटर इसको कहते थे, पनडुब्बी रोधी जहाज, तो सबमरीन को मारने का इसका काम था ढूंढ ढूंढ के। ऑपरेशन तलवार वर्ष 1999 के कारगिल युद्ध के दौरान नौसेना के ऑपरेशन तलवार में इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चलें, अब क्लास को खत्म करने से पहले सुनिएगा, हम लोग जल्दी से रिवाइज करेंगे और हम लोग ये भी प्रयास करेंगे कि इसमें क्वेश्चन ऑफ द डे भी हम लोग डालते जाएं, क्योंकि आज हम लोग इसको पहली बार शुरू करें तो आज क्वेश्चन ऑफ द डे नहीं, लेकिन अगली क्लास से हम लोग ये प्रयास करेंगे। चलें जल्दी से अब रिवाइज कर लेते हैं, जल्दी से हम लोग तेजी से रिवाइज कर देंगे, है ना, तेजी से हम लोग सारे क्वेश्चंस को रिवाइज कर देंगे, फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे, फिर क्लास को खत्म कर देंगे। चलें, तो हम लोग कहां पर मौजूद हैं, एक सेकंड इसको सही कर दें। चलें, तो सबसे पहले देखो क्या है, सबसे पहला, हाल ही में किसने ग्रीन फिन्स हब लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी। नेक्स्ट बात करें, भारत की पहली सेमी कंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की जाएगी? गुजरात में स्थापित की जाएगी। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। तीसरा क्वेश्चन क्या है, किस भारतीय को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया? स्वाति पीरामल जी को सम्मानित किया गया है। ये पीरामल ग्रुप की वाइस चेयरमैन है, वाइस चेयरपर्सन है, ऐसा मैं कहूं, चेयरमैन नहीं चेयरपर्सन। नेक्स्ट बात करें, 17 सितंबर 2022 को किस भारतीय का आ, किस आ, किसे भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया? तो इसका सही जवाब है अंडमान निकोबार द्वीप समूह को घोषित किया गया है। पानी भी पहुंच रहा है लोगों के पास और खुले में शौच मुक्त भी है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, फिफ्थ क्वेश्चन पर आएंगे। देश की पहली डिजिटल एड्रेस सिटी होगी इंदौर। बहुत जबरदस्त यहां पर इनोवेशन हो रहा है और देश के कई जगहों पर देखना ये समय के साथ जाएगा।
नेक्स्ट बात करें, हाल ही में किस देश ने सातवें पूर्व पूर्वी आर्थिक मंच ईईएफ यानी ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की मेजबानी की है? तो इसका सही जवाब है रूस, और व्लादिवोस्तोक में हुआ था, यह है व्लादिवोस्तोक, हमने देख लिया था। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में किसने इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट जारी किया है? तो किसने किया है? ऑक्सफैम ने किया है, ऑक्सफैम ने इसको जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 16 सितंबर 2022 को किस शहर को 2022-23 के लिए शंघाई सहयोग संगठन की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी नामित किया है? तो हमारे बनारस को नामित किया गया है। नेक्स्ट बात करें, नवंबर 2022 में आ, आ, कौन सा देश चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद भेजेगा? तो इसका सही जवाब क्या है? यूएई, है ना, तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी संयुक्त अरब अमीरात भेजेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, और मार्स पर क्या भेजा था इसने? तो मार्स पर इसने क्या भेजा था? होप, है ना। नेक्स्ट बात करें, 19 सितंबर 2022 को आईएनएस अजय को कहां से सेवा मुक्त किया गया है? तो मुंबई से इसको सेवा मुक्त किया गया है 32 वर्ष की सेवा के बाद, और इसने ऑपरेशन तलवार में भूमिका निभाई थी, सबमरीन को खत्म करने के लिए था। चलें, तो ये भी हमने देख लिया। चलें, तो अब हम लोग अपनी क्लास को यहीं वाइंड अप करने के पास है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को उन तमाम लोगों तक पहुंचाएं जहां पे आपको लगता है कि उनको भी इससे फायदा पहुंचना चाहिए। हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा है तो। चलें, तो मुझे उम्मीद है कि सब कुछ ठीक था। आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक बताइए कि इसको और बेहतर कैसे बनाया, कोई गलतियां हुई है तो बिल्कुल निश्चित रूप से बताइएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। आप सभी बच्चे जा सकते हो कि bye bye, thank you, tata, see you again.